दोस्तों, ये आज हम पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ का chapter one chemical reaction and equation और ये हमारी सेकंड क्लास है, ठीक है? इसमें हम ये पढ़ते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल रिएक्शन। अगर कोई केमिकल रिएक्शन हो रही है तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होगी, उसकी प्रॉपर्टी क्या होगी, हमें कैसे पता चल सकता है, हम कैसे कह सकते हैं कि हमारी केमिकल रिएक्शन हुई भी है कि ये नहीं हुई। तो सबसे पहला क्या है, evolution of gas, means gas का निकलना। आपने देखा होगा हम गाड़ियों में पेट्रोल डालते हैं, डीजल डालते हैं, गैस डालते हैं, सीएनजी डालते हैं, तो उसके इंजन में केमिकल रिएक्शन होती है जिसकी वजह से धुआँ निकलता है, गैस निकलता है, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस निकलती है, ठीक है, जो हमारे एनवायरनमेंट के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। तो हम बोल सकते हैं कि हम रोटी बनाते हैं तो धुआँ निकलता है, गैस निकलती है, सब्जी बनाते हैं तो निकलता है, या फिर हम दो केमिकल्स को मिलाते हैं तब भी आपने लैब में देखा होगा गैस निकलती है, धुआँ निकलता है, ठीक है। तो इवोल्यूशन ऑफ गैस हमारी पहली प्रॉपर्टी है। सेकंड क्या है, फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट, किसी सॉलिड का जम जाना, ठीक, सॉलिड फॉर्म में किसी चीज़ का जमना, उसको बोलते हैं केमिकल रिएक्शन। फिर चेंज इन कलर, एक ये और प्रॉपर्टी होती है कलर में चेंज होना। आपने सब्जी बनाई, आपका खाना पक गया और उस, उसका कलर चेंज हो गया। आपने दूध से दही जमाया, उसका कलर चेंज हो गया, ठीक है। आपने पेट्रोल जिस फॉर्म में डाला था उस फॉर्म में नहीं मिला आपको, कार्बन फॉर्म में मिला, ब्लैक कलर का हो गया पूरा, कोयला जल के ब्लैक, कोयला तो वैसे ही ब्लैक होता है, बट आपने लकड़ी जलाई वो ब्लैक हो गई, कलर चेंज हुआ, वो केमिकल रिएक्शन है। चेंज इन स्मेल या फिर ऑर्डर, खुशबू में चेंज होना, स्मेल में चेंज होना, खुशबू से बदबू कन्वर्ट होना या फिर अलग कोई स्मेल आना, उसको बोलते हैं केमिकल रिएक्शन। फिर आता है हमारा चेंज इन टेम्परेचर, तापमान का बढ़ना या कम होना, ठीक है। हम आग जलाते हैं, चीज़ें जलती हैं, केमिकल रिएक्शन होता है तो हमारा तापमान टेम्परेचर बढ़ जाता है, हो सकता है कम भी हो जाए बहुत सारी चीज़ों में, ठीक है। उसके बाद चेंज इन स्टेट, स्टेट में चेंज होना, कोई चीज़ सॉलिड से लिक्विड हो गई या लिक्विड से गैस हो गई या गैस से सॉलिड हो गई, सॉलिड से डायरेक्टली गैस हो गई या गैस से सॉलिड हो गई, है ना। तो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज होने को हम बोल सकते हैं चेंज इन स्टेट, उसकी स्टेट में चेंज होना, ठीक। उसके बाद हमारा chemical equation, chemical equations, chemical equation क्या होता है, रिप्रेजेंटेशन या फिर representing a chemical reaction using symbols and formulas. हमें केमिकल रिएक्शन को सिंबलिक और फॉर्मूले की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, मैथ्स में जैसे करते हैं, इसको बोलते हैं केमिकल इक्वेशन। हमने मैथ्स में पढ़ा था ना, A plus B is equal to C, A plus B जोड़ के सी बना, बराबर में सी। तो यहाँ भी क्या है, ये हमारा इक्वल मानते हैं इसको हम, इक्वलेंट का साइन होता है। तो जेड एन हमारा क्या हुआ, जिंक, और H two S O four क्या हुआ, सल्फ्यूरिक एसिड। जब हमने सल्फ्यूरिक एसिड को जिंक में डाला या जिंक सल्फ्यूरिक एसिड में जिंक के टुकड़े को डाला तो मिला क्या हमें, भाई जिंक हमारा एस ओ फोर वाले पार्ट को लेकर अलग हो गया, Z N S O four mean zinc, इसको बोलते हैं जिंक सल्फेट, ये बना। और भाई हमारा एच टू जो था बेचारा ये अलग हो गया और इसको बोलते हैं हाइड्रोजन गैस, ठीक है।
तो ये हमारे केमिकल रिएक्शंस के कुछ कैरेक्टरिस्टिक होते हैं। भाई बोर्ड में बहुत बार क्वेश्चन आता है, डायरेक्टली क्वेश्चन आता है हर दूसरे तीसरे साल, हर या फिर हर साल ही मान लो ऑप्शन में बहुत क्वेश्चन आते हैं। भाई केमिकल इक्वेशन, केमिकल रिएक्शन हो रही है उसकी कैरेक्टरिस्टिक लिखो, दो नंबर तीन नंबर पाँच नंबर में आराम से क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो हमें लिख सकते हैं। एक्सप्लेनेशन भी है इसका, हम एक बार दोबारा इसका रिवीजन करेंगे तब पढ़ेंगे। अभी फ़िलहाल छोटे-छोटे पॉइंट्स में हम अपने चैप्टर को कवर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। दोस्तों छोटे-छोटे पॉइंट्स ही हमारे लिए बहुत बड़ी चीज़ बन सकते हैं। वो एक कहावत है ना, कौन कहता है कि आसमान में छेद नहीं हो सकता, ज़रा तबीयत से एक पत्थर तो उछालो यारो। तो एक तबीयत से एक पत्थर उछालने की देर है और हम लोग आसमान में छेद कर सकते हैं। आप बस लगे रहिए मेरे साथ और पाँच पाँच सात सात मिनट के सेशंस, तीन तीन चार चार मिनट के सेशंस को अटेंड करते रहिए और पढ़ते रहिए और कॉपी लेके बैठिए, पेन लेके बैठिए, नोट्स बनाते रहिए और यकीन मानिए, यकीन मानिए आप 90-95% नंबर तक बोर्ड में स्कोर कर सकते हैं, कर सकते हैं और बच्चों ने किया भी है। बस तबीयत से एक पत्थर उछालने की देर है और हम दुनिया को दिखाएंगे कि हम भी आसमान में छेद कर सकते हैं।